हेलो डियर लर्नर्स, आइए डिस्कस करते हैं एक्सरसाइज टेन का लेक्चर वन। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, I don't think that longer prison sentences would influence on criminals. ठीक है, यहाँ पे कहा जा रहा है कि मतलब स्पीकर अपना ओपिनियन दे रहा है कि मुझे ऐसा नहीं लगता कि लंबी समय के लिए किसी को जेल में डालने से जो क्रिमिनल्स हैं उनमें कोई सुधार होगा, ये उनको प्रभावित करेगी, इन्फ्लुएंस करेगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखोगे हमने एक वुड हेल्पिंग वर्ब लिखी है, उसके साथ में इन्फ्लुएंस वर्ब लिखी है, वहाँ पे ऑन प्रेपोजिशन है और क्रिमिनल सब्जेक्ट है, ठीक है ना। अब हमें पता है कि ऐसी वर्ब्स जिनके बाद हमें व्हाट या होम के रिप्लाई की जरूरत पड़ती है वो ट्रांसिटिव वर्ब्स होती हैं। ट्रांसिटिव वर्ब्स के बाद में डायरेक्ट ऑब्जेक्ट यूज किया जाता है, प्रेपोजिशन नहीं यूज की जाती। अब देखिए, I don't I don't think that longer prison sentences would influence, would influence whom, would influence what, किसको इन्फ्लुएंस करेंगी, क्या इन्फ्लुएंस करेंगी। तो it is a transitive verb. Such verbs as require the reply of what और whom are transitive. ऐसी वर्ब्स जिनको व्हाट या होम का रिप्लाई चाहिए तो वो ट्रांसिटिव होती हैं। ट्रांसिटिव वर्ब्स के बाद में डायरेक्ट उनका ऑब्जेक्ट लिखना चाहिए, प्रेपोजिशन का यूज नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ये हम सीधे आंसर लिखेंगे, क्या नाम, I don't think that longer prison sentences would influence criminals. हालांकि आपने कई बार हो सकता है देखा होगा कि इन्फ्लुएंस के साथ वहाँ ऑन प्रेपोजिशन लिखी होती है, ठीक है, लेकिन वो इन्फ्लुएंस वहां पर होता है नाउन, ठीक है, <laughs> वो वर्ब नहीं होता। एज अ वर्ब ये ट्रांसिटिव है। जैसे कि एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, the influence, their influence on your style is quite obvious. तो अगर हम इस तरीके से यूज करें, जैसे आप देखोगे यहाँ पे इन्फ्लुएंस वर्ड को ना हमने एज ए नाउन यूज किया, योर स्टाइल ये भी एक नाउन फ्रेज है, तो इनको रिलेट करने के लिए जो हमने ये ऑन प्रेपोजिशन यूज किया तो ये ठीक है। तो इन्फ्लुएंस के साथ ऑन यूज होता है, लेकिन तब जब वो नाउन हो, अगर वर्ब हो तब नहीं, एज अ वर्ब ये ट्रांसिटिव होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, these files contained detailed information of our overseas customers. ठीक, तो यहाँ पर हमने क्या किया है, इंफॉर्मेशन एक नाउन है, इस नाउन को एक दूसरा नाउन आर ओवरसीज कस्टमर से हमने रिलेट किया है। अब प्रेपोजिशन यूज किया है ऑन। अब आपको ध्यान देना है कि जो इंफॉर्मेशन वर्ड होता है इसके साथ में हमें प्रेपोजिशन यूज करनी चाहिए, या तो अबाउट या फिर ऑन। इंफॉर्मेशन about और ऑन समथिंग और समबडी। अगर हमें ये बताना है कि किस चीज़ से संबंधित हमारी जानकारी है तो उसके साथ में प्रेपोजिशन यूज कीजिए, या तो ऑन या फिर अबाउट। तो जो हमने ऑफ लिखा ना ये गलत है, ये ट्रांसलेशन की वजह से लोग यूज कर लेते हैं। तो लिखिए these files contain detailed information about our overseas customers, ये इसका करेक्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Let me know if you need a further information. यहाँ पर आप देखेंगे हमने एक इंफॉर्मेशन नाउन लिखा है, है ना, फर्दर उसके साथ में हमने एडजेक्टिव लिखा है और ए हमने डिटर्मिनर लिखा है। अब हमें पता है कि जो ए एन आर्टिकल्स होते हैं ये वन की वीकर फॉर्म होते हैं, ए एन आर्टिकल होते हैं ये वीक, वीकर फॉर्म होते हैं वन की। इनका यूज हम ऐसे नाउन्स के साथ करते हैं जो सिंगुलर काउंटेबल हो, लेकिन इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल नाउन है। इंफॉर्मेशन जो है वो अनकाउंटेबल नाउन है, तो अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ में तो हम एन आर्टिकल यूज नहीं कर सकते, तो ये जो हमने ए लिखा ना ये गलत है, तो हटा दीजिए। अब या तो लिख दीजिए let me know if you need further information, इतना ठीक है, या आप कोई ऐसा डिटर्मिनर लिख दो जो काउंटेबल अनकाउंटेबल सभी टाइप के नाउन के साथ, मतलब ऐसा कोई डिटर्मिनर लिख दो जो अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज हो जाता हो, तो एनी लिख दो। तो आप एक ही जगह एनी लिख दो। मैं ये नहीं कह रहा कि एनी लिखोगे तभी सही होगा, ऐसा नहीं है, लेकिन ए हटाना पड़ेगा। एनी लिख सकते हो, इसलिए मैंने आपको सजेशन दे दिया। देखो सम है, एनी है, ठीक है, नो है, ऑल है, प्लेंटी ऑफ है, एनफ है, ये हमारे कुछ ऐसे डिटर्मिनर्स हैं जिनका यूज हम काउंटेबल और अनकाउंटेबल, ठीक है, दोनों तरीके के नाउन्स के साथ में करते हैं। काउंटेबल नाउन्स के साथ में भी करते हैं और इनका यूज हम अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ में भी करते हैं। इसमें आप एक और भी बढ़ा सकते हैं, मोस्ट, ठीक है, तो ये हमें ध्यान रखना। नेक्स्ट देखिए, my car was seriously injured in the accident. यहाँ पर हमने एक एडजेक्टिव यूज किया है, ठीक है, और उसके साथ हमने एक एडवर्ब लिखा है सीरियसली, और ये जो हमने एडजेक्टिव यूज किया है इंजर्ड, ये डिस्क्राइब कर रहा है कार नाउन को, ठीक। इंजर वर्ड जो होता है ना, ये एनिमल्स और ह्यूमंस के लिए यूज होता है। कार ना एनिमल है ना ह्यूमन है, ठीक है। तो हमें ध्यान यहाँ पर ये रखना है कि जो इंजर्ड वर्ड है ठीक है, इसका यूज हम करते हैं ह्यूमंस और एनिमल्स के लिए। उनको इंजरी होती है, फास्ट बॉलर गॉट इंजर्ड, ठीक है। अगर हम थिंग्स की बात करें, प्लांट्स वगैरह की बात करें, तो ऐसी सिचुएशन में हमें वर्ड यूज करना चाहिए डैमेज्ड, ठीक है। डैमेज का यूज हम करते हैं थिंग्स के लिए, प्लांट्स के लिए, एटसेट्रा, या बाकी ऐसी नॉन लिविंग थिंग्स के लिए। तो इंजर्ड जो एडजेक्टिव होता है इसका यूज ह्यूमंस के लिए और एनिमल्स के लिए यूज होता है, ठीक है। कार ना तो ह्यूमन है ना एनिमल है, तो वो इंजर्ड गलत है, उसकी जगह हमें वर्ड लिखना चाहिए डैमेज्ड, ठीक है, डैमेज्ड वर्ड लिखना चाहिए। अच्छा, सीरियसली डैमेज्ड के साथ यूज नहीं होता तो उसका लिख दे badly damaged. Badly, badly damage का मतलब बहुत बुरे तरीके से डैमेज हुई, बैडली डैमेज्ड, ये हमारा answer. My car was badly damaged, ठीक है। Humans have damaged the environment, they have not injured the environment, they have damaged the environment. तो थिंग्स हैं, प्लांट्स हैं, उनके लिए डैमेज वर्ड का यूज कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, he shot dead 20 innocent people and injured 25 others. उसने 20 जो इनोसेंट लोग थे उनको गोली मार दी, मार दिया गोली से, एंड इंजर्ड 25 अदर्स, और 25 अदर्स को इंजर्ड कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज हमें समझनी है, किसी को किसी वेपन का यूज करके घायल करना, to wound somebody with a weapon. अगर किसी वेपन का यूज करके कोई किसी को चोट मार रहा है तो ये इंजरी नहीं है, ये घाव करना है, वुंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वर्ब यूज करनी चाहिए वुंड, ठीक है। जैसे मैच होते हैं, क्रिकेट मैचेस होते हैं, उसमें फास्ट बॉलर है, बॉल कर रहा है, उसको मतलब कुछ, आ, चोट लग गई, ठीक है, ट्विस्ट हो गया एंकल, तो वो इंजरी है, वो वुंड नहीं है, वो इंजरी है। लेकिन अगर किसी ने किसी को कोई ऑब्जेक्ट यूज़ करके, नाइफ यूज़ करके, सॉर्ड यूज़ करके, गन यूज़ करके चोट मार दी, तो वो फिर इंजरी, वो वुंड है, ठीक है। तो जो हमने लिखा ना, he shot dead 20 innocent people and injured 25 others, तो ये जो इंजर्ड है इसको हटाइए बच्चों और इसकी जगह लिखिए wounded, and he wounded 25 others, और 25 और लोगों को उसने घायल कर दिया। Fortunately the driver was wearing the seat belt so he didn't injure. अब देखिए यहाँ पर हमने डिडंट हेल्पिंग वर्ब लिखी है, ठीक है, और इंजर हमने मेन वर्ब लिखी है। इंजर जो वर्ब होती है ट्रांजिटिव वर्ब होती है, इसको हम बिना ऑब्जेक्ट के नहीं यूज कर सकते। It must have an object, ठीक है। इंजर का मतलब इंजर करना होता है, इसका मतलब इंजर होना नहीं होता। तो जब भी आप इस वर्ब को यूज करेंगे एज अ वर्ब तो इसके साथ में हमेशा एक ऑब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। He injured his friend, he wounded his friend, ऐसे। अगर मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट नहीं है या कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है कि आप ऑब्जेक्ट लिख पाओ, तो वहां पे इंजर्ड को एडजेक्टिव बना लो इससे पहले कोई लिंकिंग वर्ब का यूज करके, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या सही कर सकते हैं कि इंजर को आप एडजेक्टिव बना दीजिए, इंजर्ड कर दीजिए, ठीक है। मान लो कोई एक्सीडेंट हुआ तो एक्सीडेंट में जो ड्राइवर है उसको चोट नहीं लगी, बच गया, तो यहाँ पे आप लिखिए इंजर्ड। अब ये इंजर्ड एडजेक्टिव है और इससे पहले कोई लिंकिंग और लिख दीजिए डिंट गेट, ठीक है। Fortunately the driver he didn't get injured या ही वॉज नॉट इंजर्ड भी लिख सकते हो, डिंट हटा के आप ऐसे भी लिख सकते हो fortunately the driver was wearing the seat belt so he was not injured. Was not injured भी लिख सकते हो, डिंट गेट इंजर्ड भी लिख सकते हो। तो इंजर वर्ब ट्रांजिटिव होती है, इसके साथ हमेशा ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अगर कोई ऑब्जेक्ट ना दे रखा हो तो आप इसको पास्ट पार्टिसिपल बना दीजिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव, और इसके साथ में लिंकिंग वर्ब लिख दीजिए, ठीक है। I was afraid that she might injure there, ठीक। अब देखो ये सेम क्वेश्चन है, हमने क्या लिखा, माइट जो है ये मॉडल है, हेल्पिंग वर्ब, इंजर जो है ये वर्ब है, ठीक। अब हमने ऑब्जेक्ट नहीं लिखा इसके बाद, ये जो देयर हमने लिखा ना बच्चों, ये एडवर्ब है, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, ये कोई ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता। तो यहाँ पर हमने वर्ब लिखी लेकिन उसका तो उसका ऑब्जेक्ट नहीं लिखा, और ये ट्रांजिटिव वर्ब बिना ऑब्जेक्ट के आएगी नहीं, तो हम इसको कैसे सही करें? तो हमारे पास एक तरीका तो है कि हम कोई सेंसिबल सा ऑब्जेक्ट लिख दें। I was afraid that she might injure herself, herself there लिख दो, हर सेल्फ लिख दोगे तो भी सही हो जाएगा, ठीक है। या कोई भी दूसरा लिख सकते हो, I was afraid that she might injure others, ऐसे कुछ लिख सकते हो। नहीं तो फिर वही तरीका है, क्या आप लिख दो I was afraid that she might get injured, she might get injured, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, there is to be an official inquiry into the cause of the crash. यहां पर एक नाउन हमने यूज किया बच्चे, इंक्वायरी, है ना। देखो ये दो वर्ड हैं, इंक्वायरी, इंक्वायरी।
ठीक है। अब ये जो दोनों वर्ड्स हैं अमेरिकन English में इनमें कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है। अमेरिकन English में ये दोनों एक दूसरे की जगह यूज होते हैं, बाद वाला वर्ड ज़्यादा कॉमन है अमेरिकन English में, लेकिन ब्रिटिश English में जिसको हम फॉलो करते हैं, ठीक है, उसमें डिफरेंस होता है। ये जो हमने इंक्वायरी वर्ड लिखा है, ठीक है, ये asking for information, asking for information, request for information. मान लीजिए आप किसी से कोई जानकारी चाहते हो, ठीक है, तो आपने उससे जानकारी मांगने के लिए इंक्वायरी की, तो ये वाली इंक्वायरी, ठीक है। अच्छा, और अगर फॉर्मल इन्वेस्टिगेशन है, ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशन है किसी सीरियस मैटर का, official investigation of some serious matter, official investigation, serious study है सम मैटर की, serious study of some matter, तो ऐसे केस में फिर आपको आई वाला इंक्वायरी वर्ड यूज करना चाहिए, ठीक है। तो ये इनमें डिफरेंस होता है। आई वाला जो इंक्वायरी है इसका मतलब है official investigation of some serious issue, ठीक है, सीरियस स्टडी ऑफ समथिंग। आम बोलचाल में जैसे कोई बच्चा है, उसने किसी हम्म, नंबर पे फ़ोन करके कोई जानकारी मांगी कि भाई उसने रेलवे स्टेशन पे फ़ोन किया और पूछा कि ये ट्रेन कौन से प्लेटफॉर्म पे आएगी, तो ये, ये वाला इंक्वायरी है। किसी बच्चे ने फ़ोन करके बैच के बारे में जानकारी लेनी है कि हमें ये बैच ज्वाइन करना है, कब से लॉन्च होगा, इसमें क्या-क्या पढ़ाया जाएगा, तो ये, ये वाली इंक्वायरी है, ठीक है। तो when you seek some information from somebody, जब आप किसी से कोई इन्फॉर्मेशन मांगते हो, ठीक है, तो वो ये वाला इंक्वायरी होता है। लेकिन जब कोई फ्रॉड हो गया, कोई मर्डर हो गया, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई मतलब बैंक में बड़ा ऐसे गड़बड़ी हो गई, ठीक है, तो उसमें जो इंक्वायरी होती है वो ये वाली इंक्वायरी होती है, ये हमें ध्यान रखना है। देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है, there is to be an official inquiry into the cause of the crash. मान लो कोई क्रैश हो गया, कोई प्लान वगैरह क्रैश कर गया, तो अब उसकी ऑफिशियल इंक्वायरी होगी कि भाई क्या कारण रहे, क्यों हुआ, कौन इसका गिल्टी है, तो ये सीरियस मैटर है, ठीक है। यहाँ पे ये जो इंक्वायरी वर्ड हमने यूज़ किया ये गलत है, इसको हटाइए और लिखिए आई वाला इंक्वायरी, ठीक है, ये वाला answer. There were a silver spoon and some saucers inside of the old box. देखिए ये जो हमने इनसाइड वर्ड लिखा ना, ये प्रेपोजिशन होता है। अब द ओल्ड बॉक्स जो है वो इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये जो हमने ऑफ प्रेपोजिशन लिख रखी है ना, ये अननेसेसरी है, इसकी हमें जरूरत नहीं, ये हटा दीजिए। इनसाइड खुद एक प्रेपोजिशन है तो उसके साथ हमें दूसरी प्रेपोजिशन लिखने की जरूरत नहीं, उसके बाद डायरेक्ट हमें उसका ऑब्जेक्ट लिखना चाहिए। तो इसको लिखिए there were a silver spoon and some saucers inside the old box. Inside is a, uh, preposition itself. एक दो छोटी चीजें और हम समझ सकते हैं यहाँ से। जैसे मान लीजिए मैं एक एग्जांपल लिख दूँ, There is nobody inside here, there is nobody inside the room, ठीक है। They have painted the inside of the box. He was doing inside trading, ठीक है। अब आप इन सेंटेंसेस में देखना, ये जो इनसाइड वर्ड हमने लिखा है ये एडवर्ब है, वेयर का reply, there is nobody, where, where is nobody, तो इनसाइड वेयर का रिप्लाई तो एडवर्ब है। There is nobody inside the room, तो इनसाइड प्रेपोजिशन है, द रूम प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। फिर यहाँ पे हमने लिखा they have painted, what have they painted, inside, तो ये इनसाइड जो है ये पेंटेड वर्ब का ऑब्जेक्ट है, तो ये नाउन है, द इसका डिटर्मिनर है, ठीक। फिर हमने लिखा he was doing trading, what kind of trading was he doing, तो ट्रेडिंग जेरेंड है noun, what kind of trading was he doing, तो ये बताने के लिए हमने लिख दिया इनसाइड ट्रेडिंग, तो ये एडजेक्टिव है। तो हमें एक चीज़ और भी ध्यान रखनी है कि ऐसा नहीं है कि इनसाइड वर्ड जो है वो केवल प्रेपोजिशन ही होता है, इनसाइड वर्ड एडवर्ब भी होता है। जब हम इसका यूज करते हैं वेयर को रिप्लाई करने के लिए तो ये एडवर्ब है, ठीक है। बाकी जब हम इनसाइड के बाद में कोई नाउन प्रोनाउन लिखकर फिर वेयर का रिप्लाई करते हैं तो फिर वो प्रेपोजिशन है। यहाँ पे देखो देयर इज नोबडी, कोई नहीं है, वेयर, वेयर इज नोबडी, तो वेयर का रिप्लाई यहाँ पे हो गया इनसाइड। फिर यहाँ पे लिखा there is nobody, where is nobody, inside the room, तो ये इनसाइड हो गया प्रेपोजिशन, ठीक। फिर हमने लिखा दे हैव पेंटेड, उन्होंने पेंट कर दिया, what, what have they painted, तो व्हाट का रिप्लाई आ गया द इनसाइड, तो द इनसाइड यहाँ पे ऑब्जेक्ट हो गया पेंटेड वर्ब का, तो ये नाउन हो गया, ठीक है। फिर हमने लिखा he was doing trading, what kind of trading was he doing, inside trading, तो इनसाइड एडजेक्टिव हो गया। तो depending on the situation it can be a noun, an adjective और एन एडवर्ब और अ प्रेपोजिशन। लेकिन जब आप इसको वेयर का रिप्लाई करने के लिए यूज करते हो तो या तो ये एडवर्ब होता है या प्रेपोजिशन होता है। अगर कोई नाउन या प्रोनाउन इसके बाद में आप लिखकर यूज कर रहे हो तो फिर ये प्रेपोजिशन है, अगर इसको इंडिपेंडेंटली यूज कर रहे हो तो ये एडवर्ब है, ठीक है। अब जैसे हमने लिखा there were a silver spoon and saucers, where, where were the silver spoon and saucers, तो वेयर का रिप्लाई आ गया इनसाइड द ओल्ड बॉक्स, तो इनसाइड द ओल्ड बॉक्स ये पूरी जो फ्रेज है ना ये वेयर का रिप्लाई है, तो इसमें इनसाइड प्रेपोजिशन हो गया, द ओल्ड बॉक्स उसका ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अगला देखिए, the porter insisted to help us with our luggage. अब इंसिस्ट जो होती है इंट्रांसिटिव वर्ब होती है, इंसिस्ट जो हमारी वर्ब है ना बच्चे, ये हमारी इंट्रांसिटिव वर्ब है।
It is always followed by preposition on. जब भी हम इंसिस्ट करते हैं तो असल में कोई ना कोई टॉपिक या मैटर होता है जिसमें हम इंसिस्ट करते हैं। इंसिस्ट ऑन समथिंग, तो हमें इसके साथ हमेशा ना ऑन प्रेपोजिशन लिखनी पड़ती है। अब आप ध्यान से देखो, हमने ऑन नहीं लिखा, ऑन लिख दो। जब ऑन लिख दोगे तो जो टू हेल्प इन्फिनिटिव है जेरेंड बन जाएगा। तो हमें ध्यान में रखना है कि the verb insist is always followed by on preposition, ठीक है। और उस ऑन प्रेपोजिशन के बाद में अगर आप किसी वर्ब को लिखोगे तो जेरेंड फॉर्म में आएगी। एक चीज़ तो ये हो गई। एक छोटी सी बात हमें यहाँ से और ध्यान रखनी है, क्या है कि इंसिस्ट वर्ब के साथ में एक दो छोटे छोटे पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान रखना है हमें उन्हें। एक तो ये लिख लो पहले यहाँ पर, टू इंसिस्ट ऑन, ठीक है, टू इंसिस्ट ऑन समथिंग। एक दो क्वेश्चंस और हमें देखने चाहिए इंसिस्ट वर्ब से रिलेटेड। जैसे हमने एक सेंटेंस लिखा, they insisted for quick solution. दूसरा, they insisted on that that he that they insist that sorry, they insist on that we allow them to go. Third sentence, we insisted that he had proper rest. तो यहाँ पर आप देखोगे हमने इंसिस्ट वर्ब यूज किया। ये इंसिस्ट वर्ब के ना कुछ इंपॉर्टेंट यूजेस हैं जो हमें समझने हैं। यहाँ भी इंसिस्ट वर्ब है, यहाँ भी इंसिस्ट वर्ब है और यहाँ भी इंसिस्ट। तो इंसिस्ट वर्ब के कुछ हमें इंपॉर्टेंट यूजेस यहाँ पे समझने हैं। तो देखो पहली चीज़, जब भी हम किसी टॉपिक पे इंसिस्ट करते हैं तो जिस पर भी हम इंसिस्ट करते हैं वो टॉपिक होता है। टॉपिक की प्रेपोजिशन इंग्लिश में ऑन होती है, तो इसके साथ प्रेपोजिशन लिखा करो ऑन।
कोई दूसरी प्रेपोजिशन नहीं लिखनी है। They insisted on a quick solution, ठीक है। दूसरी चीज देखो, अगर इंसिस्ट के साथ में हम कोई क्लॉज लिख दें, जैसे हमने यहाँ पे एक क्लॉज लिख दी that we allow them to go, तो फिर कोई प्रेपोजिशन नहीं लिखनी है। दैट क्लॉज किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट नहीं होती, ठीक है। तो ये जो हमने ऑन लिखा है ये गलत भी है। तो एक तो ये ध्यान देना है कि अगर हम कोई नाउन फ्रेज या कोई प्रोनाउन लिखते हैं इंसिस्ट के बाद में तो ऑन प्रेपोजिशन लिखनी है, लेकिन अगर कोई क्लॉज लिखते हैं तो फिर हमें प्रेपोजिशन नहीं लिखनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ आ जाइए कि जब भी हम इंसिस्ट वर्ब का यूज़ करते हैं तो इसके बाद जो लिखी गई क्लॉज होती है ना, वो इनडायरेक्ट ऑर्डर होती है या डिमांड होती है, ठीक है। तो या तो वो इनडायरेक्ट ऑर्डर होती है, वो डिमांड होती है, तो उसमें वर्ब हमें लिखनी पड़ती है प्रेजेंट सब्जंक्टिव मोड में। Present subjunctive mode, present subjunctive mode जो होता है वो वर्ब की बेस फॉर्म होती है, वो वर्ब की बेस फॉर्म होती है। तो जो हमने हैड लिखा ना ये गलत है, हैव लिखिए, हैज भी मत लिखना, ध्यान देना, हैज जो होती है वो सिंगुलर फॉर्म होती है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, we insisted that he have proper rest. तो इंसिस्ट वर्ब के ये यूजेस हमें ध्यान रखने हैं, ये सारे हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। कभी ना कभी कहीं पे हम बोलते समय, लिखते समय हमें इनका यूज़ करना पड़ता है। एग्जाम्स में, चाहे एकेडमिक के एग्जाम्स हो या कॉम्पिटिशन्स के एग्जाम हो या ट्रांसलेशन में, ये यूजेस हमें ध्यान रखने चाहिए और हमें इंसिस्ट वर्ब को इस तरीके से यूज़ करने चाहिए जैसे हमने यहाँ पे सीखा, ठीक है। आया गया ये। चलिए, तो ये हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हुई, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.